हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज है शिवरात्रि और शिवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी दोस्तों को और दिल से। तो मैं अभी तैयार हो गई हूँ, पूजा करने के लिए जाऊँगी और पूजा करने के लिए जहाँ जाऊँगी आप लोगों को दिखाऊँगी। और मैं नहा धोकर तैयार हो गई हूँ पूरी अच्छी तरह से। और जो है हम कैसे तैयार हो गए हैं दिखाते हैं हम अपना फुल क्या है, तो देख लीजिए इस तरह से मैं तैयार हो गई हूँ। और जो है थोड़ी देर बाद हम जाएंगे, तो अब चलते हैं पूजा करने। सभी बच्चे भी तैयार हो गए हैं जाने के लिए, देख लीजिए। और माई हेलो बोलो, नहीं बोलेगी है। परी भी रो रही है, देख लीजिए परी रो रही है जाने के लिए। रितिका भी तैयार है। रितिका को इस सब में आगे रहती है, रितिका हेलो बोलेगी। देखिए परी को भी बुलवा रही है, लेकिन परी रो रही है कि मम्मा भाग जाएगी इसी वजह से। तो <laughs> मैंने इसे गोद ले लिया है। अब ये चुप हो जाएगी, अब ये बोलेगी मामा बोलेगी, मामा बोलेगी, जो कि मैंने इसे भी तैयार कर लिया है। अब हम जाएंगे, तैयार हो गए हैं। आप हमारे वीडियो को अंत तक देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दुलार दीजिए। अच्छा लगे तो दिल वाला इमोजी और एक शेयर कर दीजिएगा प्लीज़। अच्छा ना लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा हमारी प्यारी बिटिया की तरह। तो मैं, यह मेरा शिव मंदिर है जहाँ पे मैं पूजा करने आई हूँ और यहाँ पे हम पूजा करने के लिए तैयार अभी फर्स्ट शुरू किए हैं पूजा करने के लिए। और हमारी परी बिटिया खेल रही है, मंदिर पर मज़ा कर रही है, खेल रही है, पूरे तरह से खेल रही है। ऐसा नहीं है कि रो रही है, और उसको नीचा उतार देने के बाद यह खेल रही है। तो सबसे पहले तो आप सभी दोस्तों को शिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। हम सबसे पहले तो पूजा करने के लिए आते हैं तो हम कुछ लाए नहीं थे, सिर्फ एक बेल पत्थर लाए थे और प्रसाद लाए थे और कुछ लाए नहीं तो क्योंकि मिल नहीं रहा था, तो मैंने सिर्फ इतना ही लाए हैं और यही चढ़ाएंगे। वो कहता है ना, जो मन से चढ़ाया जाता है, एक पत्ता भी चढ़ाने के बाद गन खुश हो जाता है। तो इस वजह से मैंने सिर्फ बेलपत्तर लाए हैं और मिश्री बादाम चढ़ाए हैं प्रसाद के रूप में। मिश्री बादाम जो को इन जो कि भोले बाबा को बहुत प्रिय है मिश्री बादाम, तो मिश्री बादाम।
माता रानी के लिए सिंदूर लाए हैं, जो हमारे इस मंदिर में बहुत सारा मंदिर है, देख लीजिए वहाँ पे गणेश जी। और अब हम जा रहे हैं माँ, नहीं सॉरी, यह है बजरंगबली का, जो बजरंगबली है हमारे प्यारे हनुमान जी, मारुति जी, इधर है गौरी मैया, उनका तस्वीर नहीं आया अच्छी तरह से। और यहाँ पर है मेरे नंदी, मेरे भोले बाबा के प्यारे नंदी सवारी जी। और यहाँ पे मैंने सारा सामान रखा हुआ है। अब थोड़ा सा अगरबत्ती जला लूँगी, अगरबत्ती जलाने के बाद जाऊँगी बाहर। बाहर अब जाने के बाद गौरी मंदिर भी जाएँगे, फिर से जल ले लूँगी, फिर से मैं जल लूँगी। और यहाँ पे नलका है चापाकल, वहाँ से पानी लूँगी और उसके बाद ही जाऊँगी आगे। तो मैंने पानी ले लिया है, अब जाऊँगी। <laughs> अब मेरी माही तो है ना आगे धो, पैर धोने के लिए तैयार रहती है हमेशा। तो मैं जा रही हूँ मंदिर पे, जो कि है पार्वती का मंदिर, माँ पार्वती का है, और मैं उसी तरफ जा रही हूँ। तो देख लीजिए यही है माँ पार्वती का मंदिर। सबसे पहले कहीं भी मंदिर जाने से पहले, प्रवेश करने से पहले जो है वहाँ पे प्रणाम किया जाता है, उसके बाद ही चढ़ा जाता है ऊपर। तो मैं जैसा कि अब मैं जा रही हूँ ऊपर, ऊपर चढ़ गई हूँ। और मैं अभी, और माँ ही बोल रही है हमको घंटी बजाना है, वो देख लीजिए मेरे शिव का मंदिर है। और वहाँ पर सावित्री, शनिदेव और बजरंगबली का स्थान है। यहाँ पे पार्वती का सामना सामने एकदम इतना क्लियर दिखाई देता है कि एक दूसरे के सामने है मंदिर। देखिए इस गेट पर है यहाँ, और यही जस्ट इसी के सामने सामने है शिव जी का गेट, दोनों का एक है। तो यह माँ पार्वती का है, जिसके गोद में प्रिय गणेश जी है, विघ्नहर्ता गणेश। एक बार कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा, जय गौरी भवानी गौरी पुत्र गणेश, ज़रूर लिखिएगा। और हमारा तो यही मंदिर है, देख सकते हैं, हमारे घर के पास ही में है। और मैंने पूजा करके माता रानी से आशीर्वाद भी लिए, ढेर सारा इच्छा भी ज़ाहिर किए हैं कि क्या-क्या लेना है हमको और क्या-क्या आशीर्वाद दे हमको माँ। मांगा है, दिल खोल कर मांगते हैं पूजा करने के बाद, तो सर भी टेकते हैं। तो मैंने सबसे पहले माता रानी के चरणों में फूल पत्र चढ़ा चढ़ा कर उसके बाद उनको सेनूर लगाए। सेनूर लगाने के बाद जो है प्रसाद चढ़ा के, जल चढ़ा के, अगरबत्ती जलाकर हमने आशीर्वाद लिया है माता रानी से, जैसा कि हम दिखा रहे हैं।
हमारी बड़ी बिटिया आगे से हमको बुला रही थी, इसी वजह से हम उधर देख रहे थे। और यहाँ पे आंधी भी बहुत चल रहा है, मतलब आंधी की तरह हवा बहुत ज़्यादा तेज़ है। बगल में पानी है ना, इसी वजह से बहुत ज़्यादा हवा चल रहा है। मैंने पूजा करके अब फिर वहाँ ले जाने के लिए बाहर में पीपल के पेड़ के पास पूजा करना है, तो अगरबत्ती यहीं से जला कर लेकर जाऊंगी क्योंकि वहाँ नहीं चलेगा। तो यहाँ पे मैं माथा टेकूँगी, उसके बाद जाऊँगी। माथा टेक लिए हैं, माता रानी की से आशीर्वाद भी ले लिए हैं। अब यहाँ पे पूजा करने के लिए यहाँ पे जो है बट सावित्री में पूजा करने के लिए आते हैं, शनिदेव का पूजा करने के लिए यहाँ पर आते हैं सभी लोग। देख सकते हैं यह है प्यारा सा पेड़, बरगा क्या कहते हैं उसको, बट सावित्री में जो बरगद का पेड़ होता है, बरगद का पेड़ है और पीपल का पेड़ है। यहाँ पे छोटा सा एक शिवलिंग भी है प्यारा सा। यह है पोखर, देख लीजिए इसके चारों तरफ सीढ़ी लगाया हुआ है, बहुत अच्छा तरह है। हम तो तीज में आते हैं यहाँ पे और शिवरात्रि में, सावन में तीन बार आते हैं इस जगह पे पूजा करने के लिए। यह है बरसात बट का पेड़, जिनसे हम गले भी मिलेंगे। <laughs> हम गले भी मिलते हैं आशीर्वाद लेने के लिए। और ये यह है शनिदेव का पेड़, पीपल का पेड़। यही है माता पार्वती का मंदिर। मैंने आशीर्वाद ले लिया है और चंदन भी कर लिया है। अब थोड़ा सा फोटो खिंचवाएंगे, देख लीजिए। आशीर्वाद ले लिया, अब आप जाते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, लव you. अगले मिल, वीडियो मिलते हैं।